पाठ चौदह, Gopal ki sachai. बच्चों से बातचीत कीजिए। जब आपके अच्छे काम के लिए आपकी प्रशंसा की जाती है तब आप खुश होते हैं, किंतु काम कोई और करे और प्रशंसा आपकी की जाए तो आपको कैसा लगेगा? क्या आप खुशी महसूस करेंगे? आइए यह घटना पढ़कर जानें। बालक Gopal विद्यालय में पढ़ता था। एक दिन कक्षा में अध्यापक ने बच्चों को गणित का एक प्रश्न हल करने के लिए दिया। बच्चे वह प्रश्न हल न कर सके। छुट्टी की घंटी बज गई। अध्यापक ने बच्चों को वह प्रश्न घर से हल कर लाने के लिए कह दिया। सब बच्चे घर चले गए। अगले दिन कक्षा में अध्यापक आए। उन्होंने बच्चों से अपनी-अपनी कॉपी दिखाने को कहा। कुछ बच्चे तो गणित का वह प्रश्न हल करके ही नहीं लाए थे और जो करके लाए थे उनका उत्तर सही नहीं था। अंत में Gopal की बारी आई। अध्यापक ने Gopal की कॉपी लेकर उसका उत्तर जांचा तो वह बिल्कुल ठीक था। अध्यापक बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने उसकी पीठ थपथपाई और उसकी बहुत प्रशंसा की। अपनी प्रशंसा सुनकर Gopal जरा भी खुश नहीं हुआ, बल्कि उसके चेहरे पर उदासी छा गई। वह सिर नीचा किए खड़ा रहा। ज्यों-ज्यों अध्यापक उसकी प्रशंसा करते जाते, त्यों-त्यों उसकी उदासी बढ़ती जाती। अंत में वह फूट-फूट कर रो पड़ा। अध्यापक को बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने Gopal के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, बेटा, तुमने तो प्रश्न को सही हल किया है, तुम रो क्यों रहे हो? Gopal ने रोते हुए कहा, गुरुजी, मैं प्रशंसा के लायक नहीं हूँ। यह प्रश्न मैंने स्वयं हल नहीं किया है, इसे मैंने अपने एक मित्र से हल करवाया था। अपनी प्रशंसा सुनकर मुझे बड़ा दुख हो रहा है। Gopal की बात सुनकर अध्यापक का हृदय भर आया। वे Gopal की सच्चाई से बहुत प्रभावित हुए। उसे गले से लगाते हुए बोले, बेटा, तुम एक सच्चे बालक हो, तुम अवश्य अपने देश का नाम ऊंचा करोगे। अध्यापक की कही हुई बात सच निकली। यही बालक आगे चलकर Gopal कृष्ण गोखले के नाम से भारत का महान नेता बना।
गोपाल कृष्ण गोखले ने अपना पूरा जीवन देश की उन्नति के लिए अर्पित कर दिया। महात्मा गांधी उन्हें अपना गुरु मानते थे और उनका बहुत आदर करते थे।